लखनों वाले तो जानते हैं, देश वाले भी जानते हैं आपको, पांच शहरों में तो मेट्रो चला दी आपने, लेकिन सौभा गयोता है किसी राज जी का कहते हैं कि अगर जो मुख्य अफसर है, जो मुख्य सचिव है, वो लोकल हो, और आप लोकल हैं, जब आप बच्पन में, महु में, उत्रप्रदेश जो देखते थे, तब सोचा कि इस राज जी की बागदोर आपके हाथ में होगी, त तो मैं एक गाओं में पैदा हुआ था, और पेड़ के नीचे पढ़ना प्रारम किया था, तो मैं सोच भी नहीं सकता था, कि मैं आज एक दिन वो ऐसा आएगा, जब मैं पूरे प्रदेश का मुख्य सचिव हूँगा, तो मेरे लिए तो गुखत बड़े सपने की बात है, और ये भारत के लोकतंत्र की ताकत है, कि वहां से उठकर के भारत सरकार का सच्वी भी रहा, आवासने उसहरी कारे मंत्राले में आप जानते हैं पूरे देश पर के स्वक्ष भारत मिशन, अटल मिशन फर अरबर रिजुब्रेशन और ट्रांस्फरमेशन, प्रदार मंतरी आवास चूजना, अब जब मैं यहां पर हूँ, तो यहां से मैं कितना कुछ दे सकता हूँ, क्या कुछ कर सकता हूँ, वो मेरी सोच है और वो मेरी चुनावती है. आज जैसे सुर्खिया जो बन रहा है, वो मसला उत्तर प्रदेश में उस मुद्दे से जुड़ा है, जो कई साल से चल रहा था, माफिया राज, और जाहर सी बात है, विकास, प्रशासन, सब उसके आगे फेल हो जाता है, अगर राज्य में कानून विवस्ता ही सही नहों त से उदर से गुजराज से अतिक को लाने की बात हो रही है, इसका सीधा सीधा चवी पर क्या असर पड़ेगा, प्रशासनिक चवी पर? देखे, जो पिछले 6 साल में हमारे प्रदेश का एक अभूत पुर्व परिवर्तन आया है, एक जन विश्वास जगा है हर लोगों का, हमारे प्रदेश में सांती विवस्ता की बात हो, सुरक्षा की बात हो, एक बड़ी चिंता की बात हुआ करती बहुत दिन नहीं 6 साल पह कहीं अपने station से उतर करके अपने गाउं जायें, छोड़े सर मघाया, लोग स는रची नहीं भसूस कर सकते थे, आज हमारे प्रदेश में पूरे प्रदेश के सारे 75 जन पतों में कहीं से भी कहीं आप जा सकते हैं, आप निश्चिन्त हो करके जा सकते हैं, आज जो जो इतना ब चीजों का रोल है लेकिन ये जो एक बहुत सुरक्षा और सांति ब्योस्ता का माहौल बना उसका रोल है कि आज हमारा निवेश सुरक्षित है वो समझ सकता है कि अगर वो निवेश करेगा तो उसका भी भला होगा वो भी करेगा और हमारे प्रदेश का भी बलाओगा, हमना प्रदेश आगे बढ़ेगा तो मैं समत्ता हूँ कि जो हमारे माननी मुक्षमंत्री जी ने एक 6 साल पहले माफिया या गुंडे या जितने सारे समाज को नुक्सान करने वाले लोग है अगर आप हमारे क्राइम के फिगर्स पढ़ें तो उसमें देखेंगे कितना बहतर काम किया हरे चीज में कितने लोगं को सजा दी गई है, कितने लोगं की चीज़े जब्ट की गई है कितने ऐसे लोग जो की जिनके बारे में सोच भी नहीं सकते थे कि इनको कोई सोच सकता है कि इनको कोई बोल भी दे आज वो लोग भागे हुए हैं या छुपे हुए हैं क्योंकि उन्हें मालूम है कि अगर आप समाज के प्रती क्राहिम करोगे तो आपका एक ही जगा है और वो जगा निश्चित है अब जो खबरे आ रही हैं कि उनको जब यहां लाने की जो अदालत की बात है उसमें तो कानूनी कारवाई है यहां लाने की बात हो रही है उसमें कोई कह रहा है कि उन्होंने गाड़ी में बैटने मोना कर दिया कोई कह रहा है कि गाड़ी से टर लगता दिखे कानून का अपना तरीका है कानून अपने तरीके से हैंडल करेगा तो आप जब आएंगे तो कानून आपको हरे को मौका देता है सजा तो हो नहीं है और दिखे सबसे ज़्यादा सजा अब किसी भी प्रकार के क्राइम को उठा लीजे पाईए जो भारा सरकार देती है उसकी ट्रॉफी पाईए तो जब ये निवेश की बाते हुई और 33 लात करोड़, 34 लात करोड़ के करार हो रहे हैं उसके बाद जब CCTV की वो तस्वीरें चली तो उस की भाई इस तरह से शूट आउट हो रहा है उमेश पाल केस में उन तस्वीरों को देखकर एक प्रशासनिक अधिकारी राजनीतिकों के अलग बात है प्रशासनिक अधिकारी क्या सोचता है कि क्या अरे ये तो छवी पे असर पड़ेगा इसका जल्दी से इसको रेकवर करना है आपके मन में क्या चला आपकी टीम ने क्या किया आपने देखा माननी मुखमंद्री जी ने कैसे बिधान सभा में जो जबाब दिया था पूरे दुनिया ने देखा It's no tolerance to crime and corruption No tolerance वो absolutely अगर कोई ऐसी चीज़ करता है जो कि सबाज की सुरक्षा को अपने हाथ में लेने की कोशिश करेगा तो प्रशासन और हमारा पुलिस प्रशासन पूरी मुस्तादी के साथ उन्हें नहीं छोड़ेगा सवाली नहीं उठता है और उसका सीधा-सीधा हर आदमे को आज विश्वास है दुनिया में देश में हम तो बिदेशों में वहाँ भी लोगों को मालू है कि अटतर बिदेश में कितना अचा विश्ता हो गया तो लोगों को तो ये भी विश्वास है कि वो गुजरात से यहां पहुंच ही नहीं पाएंगे आपके हसी ने सारा जवाब दे दिया यह बताईए ओन अ सीरियस नोट गानून विवस्था और निवेश, विकास, माहौल इसका गानून विवस्था से इतना सीधा असर होता है कि एकदम से अगर हम कंट्रोल कर लें तो सब कुछ, सब में विश्वास जगना शुरू हो जाता है नहीं, देखे कि केवल कानून विवस्था मातर से निवेश नहीं आएगा कानून विवस्था निवेश लाने के लिए एक माहौल खड़ा कर देता है लेकिन साथे साथ जो उत्तर प्रदेश में पिछले 6 सालों में एक अभूत पुरो परिवर्तन हुआ है जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर को लीजिए आज जो उत्तर प्रदेश का हमारा बुंदेल खंड और पुरवांचल था एक वरसे बिल्कुल दूर रहता था अभी पुरवांचल एक्सप्रेसवे बन गई बुंदेल खंड के एक्सप्रेसवे बन गई अभी गंगा एक्सप्रेसवे पे काम चल ला है बलिया लिंक के उपर तो हिंदुस्तान का जो एक्सप्रेसवे का प्रदेश उत्तर प्रदेश हो गया है हर इलाका और उसका नतीजा जब निवेश हमारे आए तो लगभग 10 लाख करोड के निवेश हमारे पुर्वान चल भाए जो कोई सोच नहीं सकता था बुंदेल खंड में लगभग 5 लाख करोड के निवेश है अब इसके साथ ही साथ केवल एक्सप्रेस वे नहीं बलकि रेल्वे लाइन का अगर डबली करण के देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में सबस्यादा ठारा हजार किलोमेटर का काम हुआ है अगर फ्रीट कोरिडोर का देखें जो की फ्रीट कोरिडोर सीधे आपको पुर्वी बंदरगा और पश्मी बंदरगा से आपको जोड़ देता है यहां से ले करके उसका पुर्वी जो इस्टन फ्रीट कोरिडोर है उसका करीब 50% उत्तर प्रदेश में और बहुत तेजी से हमारे प्रदेश में काम किया गया यह मान करके कि हमारे लिए यह फायदे की फायदे का है यह बारा सरकार की उजना लेकिन हमारे लिए फायदा करेगा कि हम अपने फ्रीट को ले करके सीधे-सीधे पुर्वी बंदरगा ते जा सकते हैं पश्मी बंदरगा में भी करीब 10% हमारे उत्तर प्रदेश में उसमें या काम चलने के लिए प्लानिक चल लेगे तो ये मेट्रो में भी इतनी तेजी अगर हिंदुस्तान का पहला रिजनल रैपिड ट्रांसपोर्ट दिल्ली से लेके मेरट आप मात्र पच्पन मिट में पंद्रा इस टेसों पर रुखते वे जा सकते हैं यह ऐसा चीज हमने विद तक आराटीय से चलेंगे हर एक सहर जो उसके लगए हैं ऐसे लगेगा जैसे दिल्ली का मोहला बन गया अभी दो दिन पहले मानी पधान मंत्री जीन ने पहला देश का पहला ट्रांसपोर्ट रोपे आप में से बहुत लोग रोपे में चड़े होंगे जो की टूरिस प्लेस सब्सकर देश हैं अब सीधे यहां से सामाल लेकर फ्रीट से पहुंच सकते हैं और वह प्रयाग राज से लेके हल्दिया तक हो ने जा रहा था रहा रिल अगर एएरपोर्ट का देखे हमारे एस जैस साल पहले के बल्डो एरपोर्ट उत्तर परजेश में चलते थे ठीक से जो तो चलते भी थे नहीं भी चलते थे आज 9 एanç गन्रफ़ाइट जाती है और अभी हमारे दो और इंट्रस धायडर्म काम चला तो पांच इंट्रस एयरपोर्ट और सोरा एरपोर्ट हो जाएंगे हमारे अगले दो साल के बीतर बीतर तो यह हमारा उत्तर जास में एक regional connectivity, national connectivity, international connectivity जिस चेजी चे बढ़ा है तो यह सारी चीजें भी बड़ी माने रखती है तो दूसरा तो इंफासेटर हो गया तीसरा है ease of doing business कि आपको आपने ये भी बना दिया लेकिन पदा चला कि जो निवेस्क हमारा उसको तंक कर रहे हैं कि ये अप्रूबल वह प्रूबल ये परेशानी वह परेशानी बहुत सारी दिकते होती हैं तो हमने माननी प्रणा मंतरी जी का विजन है उनका जो एक डिरेक्षन है इस ऑफ नीचे से अबारा अस्थान होता था अब हिंदुस्तान में दूसरा अस्थान है और हम पहले अस्थान के लिए भी कोशिश कर रहे हैं कि आज इस अब डूइंग बिजनस में, गुड गवर्नेंस में, एक्सपोर्ट प्रमोशन में यह सब सारे जितने इंडिसे भारत सरकार के हर एक में उत्तर प्रदेश काफी ऊपर आ चुका है और वो एक नया महौल ख़ड़ा करता है एक दूसरा महौल आवशक है हमें मैंपावर की, मैंपावर को ले करके अभी हमारे प्रदेश में आप जानते होगे कि हमारे 65 मेटिकल कॉलेजे चलना है हर जिले में one medical college in every district, हर division में एक इनवस्टी, अभी करीब 20 इनवस्टी हाल में private इनवस्टी को approval दिया गया है उनको काम करने के लिए हमारे प्रदेश में हाल में अभी पिछले बजट में चार नई इनवस्टी अप्रूवल की गई, इसके पहले चार और इनवस्टी पे काम से लिए इतनी तेजी से मैंपावर के लिए IIT है, IIM है, हमारी जो ITI 300 से ज़्यादा है, उसमें से 1.500 ITI अभी TATA के अभी हमने साइन किया है, अगले दो साल के भीतर भीतर ये सारे बिल्कुल मॉडन आपको जो है, इंडस्टी रेडी मैंपावरों प्रड्यूस करेंगे, ये इस प्रकार से और अभी मैं, जब अभी तो मुख्वंत्री जी ने ये साइन किया, मेरे पास एक दूसरी पार्टी आ गई, वो और पचास ऐसे हमारे ITI लेना चाहते है, आज ऐसा हर कोई उत्तर प्रदेश में रिवेस करना चाहता है, उत्तर प्रदेश में अपने फुट्प्रिंट लाना चाहता है, आपको जान करके खुशी होगी, कि जो हमारा जब इसमें लगबख साड़े तैंतिस लाख करोड के हैं, और आज लगबख 35 लाख करोड के M.U. साइन हो गए, और ये M.U. फिजिकल नहीं है, सारे के सारे डिजिटल है, ऑनलाइन साइन हो रहा है, इसका जो इंसेंटिव मेरेंजमें सिस्टम है, सारा ऑनलाइन होगा, मतलब वो जो कहते हैं कि ये सब कागस पर हैं, वो कागस विकसित भारत का जो विजन है, मानी मुक्वंतिजी, सीधे सीधे, उस विजन के अनुरूप जो वहां से डिरेक्शन साते हैं, उसके हिसाब से सीधे उसको धरातल पर लाने का प्रयास करते हैं, और हम लोग उनके सिपाही हैं, मतलब धरातल पर आएगा, क्योंकि लोगों क यह होती है कि बजट साथ लाग करोड का, पैंतिस लाग करोड का निवेश का करार तो हो गया, लेकिन प्रदेश पे कर्ज भी बहुत बढ़ता जा रहा है, आप इतना कर्ज लेके इंफ्रस्ट्रक्चर बना रहे हैं कि आने वाली पीडियां उसको चुकाएंगी यह बिलकुल गलत बात है, अभी हाल के समय में हमने लोड पुराने हैं, अभी हाल के समय में कोई ऐसे बहुत लोड नहीं लिए गया, जो पुराने हैं वो तो हैं हमारे पास, तो कि हमारी जो रिवन्यू में काफी इजाफा हुआ है, चाहे वो स्टेट टेक्सेस के बारे मे आप हर एक revenue का चाहिए एक size का taxes के बारे में हो हर चीज में लगभख दूना हमारा विकास जो होगा उससे जो tax आएगा वो पूरा कर देगा देखे ये economy का एक cycle होता है जब आप economy में आप growth करते हैं तो हमारे tax बढ़ते हैं जब tax बढ़ेंगे तो उससे फिर further growth होगा ये अपने आप में एक fulfilling और एक ऐसी स्थिति में हम आ चुके हैं ऐसी स्थिति में आ रहे हैं को कि इसके लिए जो काफी सारे जो काम हुए जैसे मैंने बताया power sector में काम हुआ आज हमारे गाओं में आप सब कोई जानता 18 से 20 गंटे बिजली आती है हमारे नगरों में 20 से 22 गंटे बिजली आती है जो डिस्टिक अपार्टर 24 गंटे बिजली आती है अब ये जो जो चीजे सुनश्चित हुई है इसका सीधा सीधा लाब होगा कि चुकि अर्थ बहुस्था तेजी से काम कर रही है हमारे टेक्स जब बढ़ेंगे और टेक्स में जो चोरियां होती थी जो उसमें कमियां आती थी उन चीजों को टैप किया गया ऐसा नहीं कि 100% होगी अभी भी थोड़े मोड़े कमी होगी लेकिन digital माध्यम से उसको online accountable system के माध्यम से कोशिस यह हो है कि हम लोग जितना हमारा potential है उसके मुताबिक हम tax code collect कर से एक का जाता है कि सरकारी तंत्र जो होता है उसमें कई tools होते हैं आपके प्रशासनिक तंत्र में एक tool बहुत जादा इस्तमाल हो रहा है और उस tool का नाम है bulldozer यह तो पहचान हो गई उत्तरपदेश की हमारे मानु मुक्पंदी जी की bulldozer इस बात को represent करता कि ऐसी चीज जो की अवैध तरीके से बनाएगी अगर कानपुर वाले हैं होंगे तो उनको मालू होगा मैंने भी उसमें कुछ एक building गिरवाई थी लेकिन बड़ा कम प्रियोग होता था तब क्या होता था अगर ऐसा कभी हुआ कि आप बल्डोजर लेकर निकले और वो इस्तमाल नहीं हो सका अभी कम सकम लोगों को एक intention बड़ा साफ-साफ मालू है अगर आप गलत काम करोगे तो आपको कोई नहीं बचा सकता यह आप लोगों बड़ा यह साफ मैसेज है सारे लोगों में कि अगर आप crime करोगे गलत काम करोगे गलत तरीके से कोई इसे बनाओगे तो आपको कोई नहीं बचा सकता है ये मेसेज बहुत positive message है और मैंसे बता हूँ प्रसासन के लिए कि मैं मुक्सची हो मुझे मालूम है प्रसासन के लिए ऐसा अगर हमाएं अगर सनक्षण है ऐसा गैर कानून ही काम नहीं करते हैं बिल्कुल कानून के दायरे में जागर के जो नोटिसे जरूरी है जो जो आउशकता है वो सारी पूरी करते हुए लेकिन अगर गैर कानून चीज है तो आपकी हिम्मत है कि आप उसे तोड़ सकते हैं ये बुल्डोजर का एक रेप्रेजेंटेशन में तो और राज्यों में भी इसका आजकल प्रियोग हो रहा है एक चूप की जो बात होती है वो और राज्यों से भी कंपेर की जा सकती है वो अलग बात हैं लेकिन कर सिर्फ उत्तरप्रदेश की बात करें पेपर लीक हो जाते हैं पेपर लीक में चूप कहा हो रही है अभी हमारा हाई स्कूल और इंटर्मिडेट का पेपर हुआ कोई लीक हुआ बिल्कुल नहीं कोई निउस आप तो लोगों के मन में दो बाते हैं एक तो लोगों के मन में विश्वास हो कि हम अगर ऐसा करेंगे तो हम छोड़े नहीं जाएंगे तो फिर लोग नहीं करते हैं जब लगता है कि छोड़ो थोड़ी गुंजाई से हम बाचित करके चीज़ों को निप्टा सकते हैं तो लोग इस प्रकार के अनायाश अनित्कित प्रयास करते हैं तो यहाँ जब लोगों को बिलकुछ साफ है अगर कहीं कोई घटना होती है तो उसको तुरंथ उसके उपर एक्सन लिया जाता है उसको छोड़ा नहीं जाता है तो इसकी वज़े से मैं समता हूँ कि ऐसे लोग जो अनित्कित प्रयास करते थे उन लोगों को अभी हिम्मत नहीं है काम करने के लिए और बाकी अगर कहीं कुछ होगा तो वी विल नॉट इस्पेर एनीबड़ी इसमें कोई डाउट नहीं है एक कई विशलेशक कहते हैं कि असीम संभावना है उत्तर प्रदेश में जो है एक एक शित्र ऐसा है जिसको शायद उतना टैप नहीं किया गया जितना किया जा सकता था वो है परेटन का क्षेत्र बिलकुल आपने बहुत अच्छी बात कही परेटन के बारे में नहीं बलकि उत्तर प्रदेश में हर चीज़ की असीम संभावना है परेटन भी उसमें एक है अब जैसे बुंदेलखंड आप लीजे बुंदेलखंड में इतने सारे किले है इतने सारे पुराने बने हुए महल है इतने सारे जो वाटर बॉडिज है इतना सारा जंगल पहाड वोगर है लेकिन उसका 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 उपरेश्प्लाटेशन नहीं वा कारण क्या था कारण ये था कि बुंदेल खंड एक प्रिकार से हमसे दूर था अभी जब बुंदेल खंड एक्स्प्रेस वे बन गया आपने सुना हो गया जब मानी पधान मंत्री जी ने उदगाटन किया था उन्होंने अपने उदगाटन में खादा कि यहां के परेटन की संभावनाओं को हमें तलास करके इसके एक नया विकास का राता देना और हम लोग उस पर आलड़ी काम करना चालू कर दिया है बहुत सारी अब आप देखेंगे आने वाले स्वे में हमारे जो इधर जो मैंने बताया लगब पांच लाग करोड के निवेश जो साइन किये गए ग्लोबिल इंवेस्टर सिम्ट में उसमें काफी कुछ परेटन्स रिलेटेड है इसी प्रकार से अने शत्रों में भी जो वाटर बाड़ी जो बाकी जगह तो पानी की बड़ी समस्या होती है हमारे याँ पानी की बहुत अधिकता है आप जाके पूरब में इतने बड़े-बड़े तालाब है अब उसको लेकर कैसे हम लोग आर्थी गज़जीयों का छितर बना सकते है इसके बारे में काम हो रहा है तो आज उत्तर प्रदेश एक नए रास्ते तलास रहा है आपको मालूब होगा कि जैसे माननी प्रधान मंत्री जी ने फाइव ट्रिलियन डॉलर एकॉनमी का एक विजन दिया पूरे देश को उसके तत माननी मुक्वंद्री जी ने वन ट्रिलियन डॉलर एकॉनमी का एक लक्ष दिया और उस लक्ष के उपर हम लोग काम करने और उस लक्ष को हम तब पूरा कर पाएंगे जब हमारे प्रदेश का एक भी छितर है और छूता नहों विकास के गत्विजियों से हमारे देश हमारे प्रदेश का एक भी वर्ग हर वर्ग आप देखें कि सिप्षा के बारे में इतना मूल्चुल परविर्टन हो रहा है जो प्राइमरी स्कूल में बताया कि ग Census के भी बात में ऐहां स्कूल के बिल्डिंग तो बूखें है बाता बीडिंग легко बेकारहालत में हो गई थि तो यह एक पूरा का पूरा परिवर्तन की लहर परदेश में है और वो परदेश जो वन टिलिन डॉलर एकॉनमी से लेकर करके जो माननी परदानमंदी जी का विजन है डबलब कंट्री का उस डबलब कंट्री में एक डबलब उत्तरपरदेश बन करके आगे बढ़ने वाला है प्रशासनिक स्तर पर आरोब लगते हैं कि एक वर्ग को अलप शंक्यक work को सरकार ध्यार नी देती प्रशासनिक स्तर पर क्या यह बदलाब देखते हैं अपकी कुछ-कुछ फैसले जब लिए जाते हैं तो किसी वर्ग से कुछ आवाज आए ये बिलकुल गलत बात है इन फेक्ट जब मैं सुनता हूं तो मुझे बड़ा अश्चरी होता है। जो योजनाएं होती हैं चाहे आपने खागी मैनोरिटीज के बारे में या किसी भी वर के बारे में उन योजनाओं का जितना लाव आज मिल लहा है। देश में या प्रदेश में मिला इतना लाव उनको पहले नहीं मिलता था। वहाँ पे लोग जा रहे हैं आने जाने जो मंदिर जाते हैं उनको कोई तकलीफ न होने पाए। यह हमारा काम है प्रशासन का काम है अगर आप मंदिर में आपके जैसे कि जो भी किसी भी कहीं तरीके जाते हैं आपकी सुरक्षा बेवस्था करना आपका ध्यार नकना है यह हमारा काम है। ट्रस्ट मंदिर बना रहा है प्रशासन नहीं बना रहा है। के माध्यम से जो पूरा इलाका जितना सारा वहां के पहले तो कारगो एक नया जो है जो एकनोमिक डवलप्मेंट के तौर पे आप जानते हूं अधर आगरा भी है अलीगर भी है बुलज सारे वो सब पूरा का पूरा इलाका राजस्थान का इलाका है उस पूरे इलाके की जो आरती गजबिज्यों के लिए वागे बढ़ेगा शासी ता जेवर एरपोर्ट के पास हमारा जमना इंडस्टियल एक्राविक डवलप्मेंट अथारिटी बना हुआ है उस अथारिटी के माध्यम से तमाम सारे बड़े बड़े जैसे कि हजार एकड में हम वहां पे एक एक इंडस्टिय का फिल्म सिटी बनाने जा रहे हजार एकड का हमारा वहां पे एक अलेक्टरॉनिक सी सिटी बनने जा रही है कि five इंडस्टिय जो कप हमारे जो उलेक्टरॉनिक जो छिप्स होते है उसका मनिसफेक्चर भी होगा, उसके पास में तबाम किस्म की मैसीन्स की इंडस्ट्री बन रहे वो पूरा का पूरा हिलाका इतना तेजी से इंडस्ट्राइज हो रहा है और वो सब के पीछे यह हमारा जेवर का जो एरपोर्ट है वो एक धूरी बनेगा एक नूडल पॉइंट बनेगा हमें समझता हूं कि बहुत जल्दी उसमें एक मरो हमारी उत्त पॉलिशी को पढ़ाई की देखा कि उसमें क्या-क्या बढ़ियां चीजे हैं क्या चीजे हमारे प्रदेश के रहे अच्छी हो सकते हैं तो आज देश की सबसे जादा निवोसन मुखी जो निवेस को आकरसित कर सकती है ऐसी पॉलिशी बनेंगे अब उस पॉलिशी में मैं पॉलिशी भी है मैं समतता हूं कि यहां लोग आएंगे और आके इन्वेस्मेंट करेंगे कि सारी कि सारी हवाई जहाजों का जो मरमत तो अगरा होता वो सारा वहां पे हो सकता है तो आज प्रदेश में यह हमारा जो पश्चिमी इलाका है उसको विक्सित करने में एक तो य और दूसरा आराटियस दोनों का बहुत बड़ा जोगदान होगा चलिए आकरी सवाल वही जो सुबहर से सुरखिया मना हुआ है मैं फिर से आप से पूछ लेता हूं क्योंकि हमने डीजीपी साब से भी पूछा उन्होंने बुला यहां पर इस प्रदेश में पुलिस की गा अपने इकबाल से चलती है जो प्रदेश का इकबाल बड़ा तेज है और हमारे मुक्षमंत्री जी का प्रताब बहुत तेज है उन्होंने जो जो आज बवस्था बनाई है कि हर एक कोई अगर कुछ ऐसे गड़बर करने के उम्मित करता है उसको एक बर सिहरन हो जाती है और जानता है कि अगर कहीं से भी उनके जानकारी में आ गया तो नहमें पुलिस छोड़ेगी नहमें परसासन छोड़ेगा आपको कानून का जो अंतिम रास्ता है वहां तक अवच से पहुंचाए जागा और बहुत देर नहीं जितना जल्दी होगा उतना जल्दी पहुंचाए में और उत्तरप्रदेश के जो योगी सरकार के दूसरे कारकाल का एक साल पूरा होने पर हम यहां पर यहां पर यह मन्थन कर रहे हैं उसमें अपना युगतान दिया बहुत दो चुक्रिया नहीं बहुत बहुत धन्यवाद की सुर्दी आप से बात करके अच्छा लगा थै बहुत